गाइस आज हम इस वीडियो में 4 टक्स ब्लाउज की कटिंग करना सीखेंगे। बहुत ही आसान तरीके से। ये 36 का साइज है। इसमें फ़र्क ये है कि अपर चेस्ट और चेस्ट दोनों एक जैसा है, यानी एक बराबर है। तो उसको किस तरह से कटिंग करेंगे कि ये बराबर होगा, तो आज हम इसको सीखेंगे। तो आप स्टेप बाय स्टेप जो भी मैं कर रहा हूँ इस तरह से आप करिए। मुझे भी ये किसी ने भेजा है, मुझे पता नहीं किसने भेजा है, तो आप जो लोग में से कोई भी होगा तो आप लोग समझ जाएंगे कि किसका है। तो उस हिसाब से आपको ये बनाना हो तो इसको फॉलो करके बना लीजिए, ठीक है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक पेपर ले लेंगे और सीधा मार्किंग करेंगे। ये शोल्डर का निशान है। जब भी हम blouse करते हैं तो इसी तरह से करते हैं पहले, तो आपको इसी तरह से ले लेना है और लेंथ निकालेंगे और डाट पॉइंट निकालेंगे। तो लेंथ इसका देखिए 15 इंच है और डाट पॉइंट नाइन हाफ है। ये दोनों मेजरमेंट मुझे नहीं मिला हुआ है, मैं अपने तरफ से दे रहा हूँ क्योंकि ये दोनों मेजरमेंट मुझे नहीं मिला था। आप इसमें जो भी होगा आप कम ज़्यादा कर लेना, आपका जो भी मेजरमेंट होगा आपने नापा होगा और नहीं नापे होगा तो नाप लेना, ठीक है। तो उस तरह से आप नाप के इस तरह से दोनों निशानों को बराबर कर लेना। शोल्डर का नाप आपने दिया है वो 14 इंच का दिया आपने, तो यानी कि यहाँ 7 इंच पे निशान लगाना है पहले। तो जिस तरह मैं लगा रहा हूँ उस तरह से कंटिन्यू करते जाइए और सीखते जाइए और करते जाइए। आप भी जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ तो आप अच्छी तरह कर पाओगे। तो 1 इंच मैंने डाउन किया है, आप थोड़ा कम भी कर सकते हो और नहीं तो 1 इंच भी चलता है क्योंकि ये छोटा शोल्डर है तो इसमें थोड़ा कम करेंगे तो चलता है, क्योंकि छोटे शोल्डर में ज़्यादा स्लोप दिखाई देता है, तो इसलिए आप थोड़ा कम कर सकते हो। और इस तरह से हमने निशान को लगा दिया, यानी नेक का ब्रॉडिंग मैंने पौने तीन पे लगा के इस तरह से शोल्डर का स्लोपिंग दे दिया। अब ये निशानों को हम थोड़ा बड़ा कर लेंगे, जो भी हमने लेंथ का निशान लगाया है और जो भी हमने ये डाट पॉइंट का निशान लगाया है, इसको दोनों को हम थोड़ा थोड़ा बड़ा कर लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से दिखाई दे, आपको लाइन दिखाई दे। वैसे जब आपको कटिंग करना है कपड़े पे तो कोई डायरेक्ट कटिंग होता है तो उसमें कोई लाइन वगैरह कुछ भी नहीं होता है, डायरेक्ट मारा जाता है। तो इस तरह से आप कर करके हैबिट कर लो अपना, तो बाद में जब आप कपड़े पे डायरेक्ट कटिंग करोगे तो कर पाओगे। अब देखिए अपर चेस्ट हमारा 36 है, तो इसको जब 10 से डिवाइड करेंगे तो थोड़ा साढ़े तीन इंच एक सूत होता है, लेकिन साढ़े तीन पे ही आपको निशान लगाना है और नीचे भी सेम लगाना है, जितना साढ़े तीन पे लगाया उतने पे, और एक सीधा यहाँ पे मार्किंग कर देना है, निशान लगा देना है। अब यहाँ पे डाट लगाना है तो मैं 1 इंच में एक सूत कम का लगा रहा हूँ, तो इस तरह से आपको लगाना है एक एक इंच में एक सूत कम, यानी पौने दो इंच का टोटल डाट लगाना है। तो ये मैं अपने तरीके से लगाता हूँ, आप लोग अपने तरीके से लगाते होगे तो इस तरह से भी लगा के आप लोग ट्राई करके देख लीजिए कि किस तरह का फिटिंग आता है, ठीक है। तो मैंने इस तरह डाट को कंप्लीट कर लिया। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे आर्मोल का लेंथ निकालेंगे। तो आर्मोल का लेंथ हम 7 पे ही निकालेंगे और यहाँ पे हम जहाँ पे निकाले हैं वहीं पे हम क्या करेंगे, अपर चेस्ट का नाप लेंगे। तो अपर चेस्ट भी देखिए 36 है और फुल बस्ट भी 36 है। तो इस तरह से 9 पे लगा के और हमको क्या करना है, आधा इंच बढ़ा लेना है। वो हम जब डाट वगैरह लगाते हैं तो उसमें माइनस होता है, इसके लिए लगाना है, बाकी कोई मकसद नहीं है। तो लूजिंग भी आप दे सकते हो, थोड़ा आधा इंच एक इंच का टोटल लूजिंग इसमें आप दे सकते हो। एकदम फिटम फिट पहनाते हो तो लूजिंग देने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फ्रंट थोड़ा बढ़ा के और बैक थोड़ा घटा के कटिंग करेंगे तो सेम भी मेजरमेंट रहेगा तो बैठ जाता है। लेकिन बॉडी वैसा होना चाहिए जंपिंग वाला, अगर टाइट बॉडी है तो आपको थोड़ा लूजिंग देना चाहिए। अब उस तरह से मैंने निशान लगाया क्रॉस फ्रंट का आधा इंच कम करके। इस तरह से पूरा मार्किंग करके आपको दिखा देता हूँ कि इस तरह से आर्मोल का मार्किंग होता है और बाद में हम इसको माइनस करेंगे शोल्डर को, ठीक है। तो शोल्डर माइनस करना ही करना है, कोई भी चीज़ कटिंग करते हो ज़रूरी है शोल्डर माइनस करना। बिना शोल्डर माइनस का मेरा कोई भी कटिंग नहीं होता है, भले मैंने मैं कितना भी करूँ, यानी कि कम से कम करूँ, ज़्यादा से ज़्यादा करूँ, लेकिन करता ही हूँ। तो देखिए ये मैं यहाँ पे आधा इंच मैंने माइनस कर लिया, क्योंकि यहाँ पे फाइव इंच हमारा जो है यानी कि नेक है फ्रंट का, तो हमको आधा इंच ही करना है। और यहाँ पे भी क्रॉस फ्रंट पे भी आके आधा इंच हो जाएगा, तो आपको आधा इंच यहाँ भी कर लेना है, या तो पहले से ही कर लो। मैंने तो ऐसे पहले एक बार मार्किंग करके आपको दिखा दिया कि इस तरह से आप करोगे तो इस तरह बैठता है, लेकिन यहाँ पे कभी भी कटिंग नहीं करना है। कुछ भी कटिंग करते हो यानी कि सूट वगैरह करते हो, जो लेडीज़ सूट होते हैं सलवार कमीज वगैरह, उसमें भी आपको नहीं करना है, यानी कि मतलब बराबर पे निशान कभी भी फ्रंट का नहीं लगाना है। मैं लगा के इसलिए दिखाया कि आप लोग ऐसी गलतियां नहीं करना कभी भी, ठीक है। क्योंकि अगर आप वहाँ पे लगाते हो तो गला लूज आएगा फ्रंट का, कभी भी कितना भी आप बनाओगे लूज आएगा ही आएगा। तो इसीलिए आपको कभी भी आधा इंच माइनस पे चलना है। शोल्डर का ब्रॉडिंग जो भी रखना है रख लीजिए, और नेक जो भी फाइव इंच है उस पर मैंने निशान लगा लिया। अब इस तरह से मैं शेप दे दूंगा राउंड नेक का, तो इसमें राउंड नेक ही बैठेगा, इसमें बाकी कोई नेक नहीं बैठ सकता है क्योंकि वो अच्छा दिखेगा ही नहीं, क्योंकि बहुत शॉर्ट नेक है, इसके लिए आपको राउंड ही लगाना है। अब इस तरह से मैंने देखिए किस तरह से मैंने राउंड लगा लिया है, इस तरह लगा लिया। अब डाट का निशान हमको लगाना है तो एक एक इंच की दूरी पे लगाना है, ज़्यादा ज़्यादा दूरी पे कभी भी नहीं लगाना है। ज़्यादा दूरी पे आप लगाओगे तो बीच में कपड़ा फ्लैट नहीं है, सीधा होता है, तो वहाँ पे क्या है रिंकल आता है। तो आप लोग ज़्यादा दूर पे मत लगाया करो डाट को। तो बहुत लोग लगाते हैं, दूर थोड़ा लगाते हैं, दो दो इंच पे भी लगाते हैं बहुत लोग, लेकिन दो दो इंच पे लगाने से जो भी ये बीच का एरिया बचता है, यहाँ पे कपड़ा बिल्कुल सीधा होता है, तो क्या है कि वो जब भी कप्स वगैरह लगाते हैं तो वहाँ पे रिंकल आ जा, रिंकल आएगा, कभी भी आप करके देख लेना ऐसा। तो एक एक इंच की दूरी पे लगाओगे और डांट मारने का भी तरीका होता है कि बिल्कुल जो है स्मूथ जाके ख़त्म करना है, यानी कि वहाँ पे जहाँ पे ये डांट को हम निशान लगाए हैं एक एक इंच पे, वहाँ पे जाके एक बिल्कुल एकदम स्मूथ उतारना है, ताकि किसी को पता ही नहीं चले कि डांट यहाँ पे लगा हुआ है। वो अच्छी तरह से आप मारोगे, आप प्रेसिंग के साथ जब काम करोगे तो आपको बिल्कुल नहीं एहसास होगा कि डांट वाला ये प्रिंसेस कट का शेप हो, डांट वाला हो या कोई भी हो, अच्छी तरह से करते हो कोई पकड़ ही नहीं पाएगा कौन से कट में आपका blouse है।
ठीक है। तो इस तरीके से मैंने पौना इंच का ऊपर लगा लिया आर्मोल का, और नीचे मैंने बताया था पौने दो इंच का, और वहाँ पे क्वार्टर इंच का मैंने लगाया है, बिल्कुल क्रॉस करके लगा लिया मैंने। तो आपको सीधा भी लगाना है तो लगा सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। और यहाँ पे डेढ़ इंच का डाट लगाना है, जो हम डेढ़ इंच माइनस करते हैं बैक को नीचे से, वो यहाँ पे कर लेना है आपको। नीचे कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है। आपके blouse में नीचे अगर बॉर्डर भी है तो एकदम ऑटोमेटिक वहाँ बैठ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से कर लेना है। अब देखिए जितना यहाँ पे बचा है उतना यहाँ पे माइनस करके, और जो भी हमारा वेस्ट है, वेस्ट का भी मेजरमेंट नहीं है, तो जितना भी आप लगा लो, मेरे पास तो ऐसा बोलने के लिए थर्टी वन भी हो सकता है, थर्टी टू भी हो सकता है, थर्टी भी हो सकता है। आपका जो भी होगा उसके हिसाब से फोर से डिवाइड करके जो भी बनता है आप लगा लेना, ठीक है। तो इस तरह से निशान लगा लोगे तो वहाँ पे बराबर हो जाएगा। मेजरमेंट वगैरह आप लोग देते हो तो कंप्लीट दिया करो, ये आधा अधूरा देते हो तो मैं समझाता हूँ, हो सकता है उसमें कुछ मिस्टेक हो जाए, तो आप बोलोगे कि मैं आपके हिसाब से मैंने कटिंग किया और बराबर नहीं हुआ। तो परफेक्ट मेजरमेंट दिया करो ताकि मैं परफेक्ट बताऊं, ताकि आप लोग का बराबर बैठे। देखिए साइड से और वेस्ट का निशान को मैंने इस तरह बराबर पे रखा है, एकदम स्ट्रेट, और यहाँ पे नीचे ही सिर्फ मार्किंग किया हूँ मैं। तो इस तरह से सिर्फ नीचे मार्किंग करना है। और यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ रखना है मेजर टिप को, और इस तरह से ऊपर वाले डाट के हिस्से पे सरका देना है इस तरह से। तो सरकाओगे तो एकदम अच्छी तरह से लेंथ निकल जाएगा, यानी डाट को क्लोज करोगे तो ये बराबर बैठ जाता है। तो इस तरीके से निशान लगा के आपको अभी यहाँ का ऊपर का हिस्सा बंद कर लेना है। तो इस तरीके से कर लोगे तो ये बराबर ही आएगा, छोटा बड़ा नहीं आएगा। तो डाट वाले में इस तरह से कर लेंगे तो ये हो जाएगा बराबर। अब यहाँ पे क्या करना है कि क्वार्टर इंच का जो आपने नीचे लगाया है जैसे सेंटर का डाट का, उसको यहाँ भी माइनस कर लेंगे तो अच्छी तरह से वो डाट सीधा हो जाएगा। यानी डाट वहाँ पे जब मारोगे तो वहाँ पे कपड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पे इस तरह से लगा लेना है। तो इस तरह लगा लोगे तो क्या होगा कि अच्छी तरह से ये सीधा हो जाएगा। तो मैं कटिंग करने के टाइम आपको दिखा दूंगा कि किस तरह का टेढ़ा हो रहा है और मैं बराबर करके आपको दिखा दूंगा। अब हम कटिंग कर लेंगे मार्किंग पे ही। तो आप इसमें बॉर्डर का यूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपके कमर पे जैसे ऑल राउंड चाहिए तो आप बिठा सकते हो। और कभी भी बॉर्डर बिठाने में तकलीफ होता है तो आप जो है अलग से बॉर्डर को काट के पैच किया करो। कभी भी कभी भी आप रेडी भी रेडी वगैरह भी लेते हो blouse वगैरह का पीस, तो नेक बैठेगा तो कभी लेंथ ज़्यादा हो जाता है, कभी कम हो जाता है। तो आपको क्या करना है, बॉर्डर को निकाल के और अच्छी तरह से पैच करके करना है, तब वो अच्छी तरह से बराबर अपनी जगह पर बैठेगा। आप ये मत सोचो कि जितना लेंथ मुझे मिला है blouse में, यानी कि ज़्यादा हो रहा है दो इंच तीन इंच तो उतना ही बना दूँ, ऐसा नहीं है। आप अपने मेजरमेंट पे ही बनाओ, लेकिन बॉर्डर को काट के अलग से पैच करोगे तो बराबर होगा, ऐसे नहीं होगा। आप सोचोगे कि और कोई आइडिया होगा बनाने का, तो कुछ आइडिया नहीं है। आप जिस तरह फर्मा कटिंग कर रहे हो इस तरह करो, और जो नीचे मैं शेप वगैरह देता हूँ उसको कैंसिल कर दो। जब भी मैं डार्ट्स वगैरह लगा के और मीटो मीट करके और बराबर करता हूँ जैसे बैग वगैरह का, तो वो कैंसिल करके सीधा निशान लगाओ। तो सीधा निशान भी लगाते हो तो कोई दिक्कत नहीं होता है। तो देखिए मैंने इस तरह से कटिंग कर लिया नीचे वाले उसको जैसे डाट को, और यहाँ पे हम बेल्ट का निशान लगाएंगे। तो 4 टक्स में अक्सर बेल्ट वाला होता है, तो बेल्ट वाला नहीं भी बनाना है तो जिस तरह मैंने मार्किंग किया उस तरह करके बिना बेल्ट का भी बना सकते हो। तो ज़्यादा लोग अगर किसी को सिंपल चाहिए होता है तो बिना बेल्ट का बनाता है, और नहीं तो बेल्ट वाला ही चाहिए तो आप इस तरह से निशान लगा लो। आप जो भी डार्ट्स वगैरह का कटिंग करके इस तरह कटिंग करके और इस तरह निशान लगा के बराबर करके आप बेल्ट कटिंग कर सकते हो। बेल्ट का शेप किसी भी तरह से लगाओगे कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि जो भी हमको शेप देना है यानी डार्ट देना है सब हमने कर लिया है। आप यहाँ पे कुछ भी करोगे, कुछ भी छेड़छाड़ करोगे, कोई फिटिंग में प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। तो इस तरह से मैंने निशान लगा के छोड़ दिया। बैक कटिंग कर लेंगे पहले, फिर उसके बाद में इसको कटिंग करेंगे ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आए, क्योंकि अभी हम टुकड़े टुकड़े कर देंगे फिर वो ज्वाइन करके करना पड़ता है तो थोड़ा प्रॉब्लम होता है। तो इस तरह देखिए मैंने बराबर पे ही रखा है, कुछ भी माइनस प्लस मैंने नहीं किया है। इस तरह से आपको कर लेना है, क्योंकि बैक का नेक जो है वो 6 इंच है, यानी कि जो आगे 5 इंच है और पीछे 6 इंच है, तो ये ज़्यादा लो नहीं है, तो इसमें हमको माइनस नहीं करना है, ठीक है। इस तरह से कर लेना है। और मैंने आपको पता होगा कि मैंने सिर्फ इसमें एक आधा इंच मैंने माइनस किया था फ्रंट को, तो इसलिए जो है आपको कुछ भी नहीं करना है। अगर करना है तो थोड़ा सा कर सकते हो हल्का सा, क्योंकि ये थोड़ा हल्का सा डीप जा रहा है, तो इसलिए जो है कर सकते हो। नहीं भी करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने थोड़ा सा कर लिया है, आपको अगर करना है तो करो, नहीं करोगे तो भी दिक्कत नहीं आएगा। इसलिए जो है मैं बता रहा हूँ तो बराबर आप करके देख लेना। तो दोनों ऑप्शन दे रहा हूँ, आप दोनों करके देखो, ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको डरने की ज़रूरत नहीं है कि मैं इस पे करूँ कि उस पे करूँ, ये करूँ कि वो करूँ। आप करके तो देखो पहले, पहले ही डर जाओगे तो कैसे काम होगा। आप लोग एक एक पॉइंट के लिए, एक एक सूत के लिए आप घबराते हो, डरते हो, तो इस तरह से काम नहीं होता है। आप बिंदास रिस्क लेके काम किया करो, रिस्क लोगे तभी सीखोगे। कभी भी रिस्क लिया जाता है किसी काम, किसी भी काम में, तभी आदमी कामयाब होता है। तो इस तरह से आप रिस्क लिया करो। तो मैं तो पेपर कटिंग दिखा रहा हूँ, मैं तो डायरेक्ट कपड़े पे कटिंग करके रिस्क ले लेता हूँ। कितना भी बड़ा ड्रेस होना दो, भारी ड्रेस होना दो, मेरे पास बहुत भारी भारी बजट के भी बनते हैं, 2 लाख 3 लाख के भी ड्रेस बनते हैं जो वेडिंग के होते हैं, तो वो सब भी मैं बनाता हूँ, लेकिन उसमें भी घबराता नहीं हूँ। बिंदास कटिंग करके बिंदास बनाते हैं। इतना तो रहता है कि हाँ हमसे बिगड़ेगा नहीं, बस इतना मन में रखोगे कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। तो इस तरह से देखिए मैंने डाट को कटिंग कर लिया। अब आर्मोल के डाट को भी क्लोज करके हम इसको बराबर कर लेंगे। तो आर्मोल के डाट को अच्छी तरह से करके यहाँ पे जो भी ताल वगैरह देखना है तो यहीं पे देख लेना चाहिए कि कुछ भी प्रॉब्लम अगर दिखता है तो यहाँ पे शेप को सही कर लेना है। क्रॉस फ्रंट वगैरह का नाप लेके मैं नहीं बनाता हूँ, कभी भी क्रॉस फ्रंट वगैरह का नाप ले लेके आप बनाओगे तो प्रॉब्लम आता ही आता है। अगर बहुत किसी का बॉडी ऐसा है कि आगे से बहुत झुकी हुई है और कोई भी लेडी है ज़्यादा वेट वाली है और पीछे से बिल्कुल शोल्डर बाहर है, ऐसे लोगों का लिया जाता है तब जाके वो बराबर होता है, क्योंकि बहुत लोग का क्रॉस फ्रंट बहुत कम होता है और बैक का काफ़ी बड़ा होता है। तो ऐसे लोगों का आपको ले लेना है। जब भी किसी को लगे कि हाँ ये बॉडी ऐसा है कि मेरे मुझे समझ में नहीं आ रहा है, तो उसका आप क्रॉस फ्रंट क्रॉस बैक जो भी है आप ले लिया करो, ठीक है। और नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं होता है। जो सिंपल होते हैं, जो भी नॉर्मल बॉडी होता है किसी का भी तो कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं आता है। जो मैं कटिंग बता रहा हूँ इसमें कोई दिक्कत नहीं आता होगा। आप लोगों ने किया है तो आप लोग को पता होगा कि कोई दिक्कत इसमें आता नहीं है। और ताल वगैरह अच्छे से निकालोगे कोई दिक्कत नहीं आने वाला है। अब देखिए बेल्ट को मैंने कटिंग कर लिया, यहाँ चिपका दूंगा। चिपकाने के बाद हमारा बेल्ट ये सेपरेट हो जाएगा और ये हमारा फ्रंट का कटिंग हो जाएगा। अब बैक मैंने थोड़ा अधूरा छोड़ा है तो उसको भी हम कटिंग कर लेंगे अभी। तो इस तरह से कटिंग करते जाओगे तो बराबर आपको समझ में आ जाएगा। कुछ भी इसमें आपको प्रॉब्लम लगता है तो आप जो है देखो मैंने किस तरह डाट लगाया है, क्योंकि मैंने बोला है कि कभी भी इस तरह का मेजरमेंट आए तो इस तरह से डाट देना ही पड़ेगा। आप ये सोचोगे बिना डाट का बनाएंगे क्योंकि अपर चेस्ट चेस्ट में कुछ फ़र्क ही नहीं है, तो नहीं चलता है, ऐसा देना ही पड़ता है। नहीं दोगे तो ना कप्स लगा पाओगे ना बिना कप्स का ही बना पाओगे, क्योंकि कप्स लगाओ या ना लगाओ ज़रूरत तो पड़ता ही है डाट का, बिना डाट का बैठेगा कैसे बॉडी में, तो इसलिए आपको ज़रूरी है। अभी देखिए मैंने बैक को इस तरह से क्लोज़ कर लिया है और बैक के मतलब साइड को यानी फ्रंट के साइड को मैंने इस तरह क्लोज़ कर लिया है। और यहाँ पे करके अब बैक का जो भी लेंथ है हम यहाँ पे निशान लगाएंगे, तो निशान लगा लेंगे तो ये बराबर हो जाएगा। तो इस तरह से लेंथ निकालना है। ये तो पहले भी लगा सकते थे लेकिन मैं बाद में कटिंग करके आपको दिखा रहा हूँ कि इस तरह से भी कर सकते हो, ऐसे भी किया जा सकता है, यानी जैसे आपको करना है आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे अपर चेस्ट नाप लो जितना है फ्रंट का, यानी 36 है तो 9 इंच आना चाहिए। और बैक और 1 इंच की लूजिंग आपको देना है तो फ्रंट में देना है, यहाँ से नहीं देना है। तो वहाँ आप आधा इंच बढ़ा लोगे तो बराबर हो जाएगा। बैक में कभी भी ये लूजिंग नहीं दिया जाता है, बैक कम होता है फ्रंट के मुकाबले, क्योंकि बस्ट के हिसाब से फ्रंट ज़्यादा होता है और पीछे फ्लैट होता है, तो कम रहेगा, माइनस रहेगा तो चलेगा। तो इस तरीके से आपको कभी भी समझ के इस तरह कटिंग करना है। तो बॉडी को ज़्यादा अच्छी तरह से समझो, पढ़ो, तभी जाके आप कटिंग भी अच्छी तरह समझ पाओगे। तो बॉडी जो होता है उसको समझना ज़रूरी है। जो कटिंग आप समझ रहे हो तो ठीक है, लेकिन साथ साथ बॉडी को भी समझो कि किस तरह की बॉडी होती है, किस तरह के कम ज़्यादा होते हैं, एक ही नाप के अलग अलग बॉडी होते हैं, मैंने आपको बोला है पहले भी। तो उसको कटिंग जो है अलग अलग हम नहीं करेंगे तो नहीं बैठेगा, क्योंकि सबका साइज़, सबका कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होता ही होता है। यानी प्रॉब्लम का मतलब है नाप में फ़र्क होता ही होता है। तो इस तरीके से आपको समझ के करना है, जो भी मेजरमेंट आप लेते हो उसके हिसाब से आपको काउंट करके करना है। तो मेरा कटिंग जब देख रहे हो, जब भी किस तरह का दिक्कत आता है, आपके पास कोई ऐसा मेजरमेंट है जो कि आपके दिमाग में नहीं घुस रहा है और आपको कटिंग करना है, तो आप मुझसे फ़ोन करो या मैसेज करो कि मुझे ये ये है, कितना डाट रखना है, मतलब कितना डाट निकालूं, कितना क्या करूं, कितना इसमें लूजिंग देना है, मैं तुरंत आपको जवाब दूंगा। अभी अभी सुबह सुबह ही मेरे पास फ़ोन आया था, उन्होंने मुझे पूछा कुछ, यानी कि सूरत से आया था, तो उन्होंने पूछा, मैंने तुरंत बता दिया। तो इस तरह से क्या है कि मुझे बताने में कोई दिक्कत नहीं है। बताने में क्या है कि मुझे भी खुशी होता है कि चलो मुझसे किसी ने पूछा है।
मुझे ये नहीं होता है कि बताने में मुझे ख़राब लगता है। तो इस तरीके से देखिए मेरा कटिंग हो गया। अब इस तरह से बना के आप देखो, मेरा कटिंग कटिंग करने का तरीका आपको पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और दोस्तों में शेयर ज़रूर करो। तो इस तरह का कटिंग करके और मैं रख के आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरह का दिखता है। तो इस तरह से करके आप ज़रूर ट्राई करना अगर आपका ये मेजरमेंट है तो, और नहीं भी है तो आप अपने हिसाब से काउंट करके समझ लिया करो, और नहीं समझ में आता है तो मैं तो हूँ पीछे समझाने के लिए, टेंशन मत लो। और मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए वीडियो एंड करते हैं। अल्लाह हाफिज़।